हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको प्रतिदिन एक जीबी डेढ़ जीबी डेटा मिलता है और वही डेटा आपका बहुत जल्दी जल्दी खत्म हो जाता है, यूट्यूब पर एक दो वीडियो देख लेते हो या फिर कुछ इंटरनेट चला लेते हो, तो उधर कंपनी की तरफ से तुरंत मैसेज मिल जाता है कि आपने आज का 100% डेटा कोटा को यूज कर लिया है। अगर आप इन सभी प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा परेशान हो तो आज मैं आपको बताऊंगा तीन ऐसी सेटिंग जिसे आपको अभी के अभी अपने फ़ोन में कर लेना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपका एक जीबी डेटा आप दिन भर यूज करो, दिन भर इंटरनेट चलाओ, उसमें से भी आपका डेटा बच जाएगा। जी हाँ, बच जाएगा, खत्म नहीं होगा। आज से 10 दिन पहले मेरा ऐसे ही खत्म होता था, मेरा बहुत जल्दी जल्दी डेटा खत्म हो जाता था, लेकिन जब से मैंने ये तीन सेटिंग अपने फोन में किया है, 10 दिन पहले मैंने किया था, वो सेटिंग कर लेने के बाद मेरा डेटा एक जीबी मिलता है, उसमें से भी बच जाता है। दिन भर वीडियो देखता हूँ, दिन भर मतलब इंटरनेट चलाता हूँ, लेकिन उसमें से भी मेरा डेटा एक जीबी में से बच ही जाता है, खत्म नहीं होता है। तो वही तीन सेटिंग मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा और हाँ, कमेंट सेक्शन में आकर अपना ओपिनियन या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हैं ताकि मुझे पता चल सके कि आपने हमारे वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब किया है। तो चलिए दोस्तों फटाफट हम फर्स्ट सेटिंग के बारे में जानते हैं जो कि मैंने अपने फ़ोन में करके रखा है। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान देना होगा कि आप कौन सा एप्लीकेशन अपने फ़ोन में सबसे ज़्यादा यूज करते हो। जैसे कि मैं अपने केस में यूट्यूब को सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूं, आप फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर कोई और एप्लीकेशन यूज़ करते होगे, चाहे वो व्हाट्सअप भी हो सकता है। तो वो आप अपना देख लो कि आप कौन सा एप्लीकेशन अपने फ़ोन में सबसे ज़्यादा यूज करते हो। तो मैं यूट्यूब सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूं, तो मैं अपने फ़ोन में यूट्यूब को ओपन कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है। ओके, प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपल सबसे पहले हम सेटिंग्स में आ जाएंगे। अब सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जनरल, डेटा सेविंग, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है। तो सेकेंड नंबर पर आपको डेटा सेविंग का एक ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको डेटा सेविंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर डेटा सेविंग मोड का एक ऑप्शन है। सबसे पहले आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन जैसे ही आप करोगे सब यहाँ पर जितना भी आप देख रहे हो ये सब ऑन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस यूट्यूब से आपका 20% डेटा बचना शुरू हो जाएगा। वैसे ही फेसबुक अगर आप यूज़ करते हो तो फेसबुक में भी डेटा सेविंग का ऑप्शन आता है, व्हाट्सएप में भी आता है, इंस्टाग्राम पर भी आता है। तो वो आप अपने मन के अनुसार जो भी आप यूज़ करते हो डेटा सेविंग को ऑन कर लेना, जिस एप्लीकेशन को सबसे ज़्यादा आप यूज करते हो।
सेकेंड सेटिंग जो दोस्तों आपको करना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे आपका 40% डेटा सिर्फ इस सेटिंग से बचता है। जी हाँ, 40% डेटा बचता है। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। जी हाँ, व्हाट्सएप आज के डेट में सभी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन एक ऐसा सेटिंग है जो सभी लोग मिस्टेक करते हैं। जी हाँ, उस सेटिंग की वजह से बहुत ज़्यादा डेटा उनका खर्च होता है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अ, मैंने ओपन कर लिया व्हाट्सएप, थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको स्टोरेज एंड डेटा का एक ऑप्शन मिलेगा। स्टोरेज एंड डेटा पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हो बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल रहा है। यहाँ पर है when using mobile data, when connected on WiFi. WiFi आपको कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, ये तो वाईफाई मतलब ऐसे फ्री में चलता है। तो यहाँ पर आपको when using mobile data पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख लो सब यहाँ पर टिक है, देख रहे हो यहाँ पर photos, audio, video, documents. Okay, अगर आपके फ़ोन में, आपके व्हाट्सएप में ये चीज़ ऑन है, ओके, और मैंने आपके व्हाट्सएप पर, मानकर चलते हैं मैंने आपके व्हाट्सएप पर 30 एमबी का वीडियो भेज दिया, तो वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा। तो 30 एमबी कहाँ गया, आपका ऐसे ही खर्च हो गया। अगर वो वीडियो फालतू हो, आपका देखने लायक ना हो, तो 30 एमबी आपका जो डेटा है वो ऐसे ही फालतू में खर्च हो गया। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इन सभी को ऑफ कर देना है। इसे ऑफ करने के बाद क्या होगा कि आप जिस वीडियो या फिर फोटो या फिर ऑडियो या फिर डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड करना चाहो खुद से, वही सिर्फ डाउनलोड होगा। ऑटोमेटिक व्हाट्सएप के अंदर कोई भी चीज़ डाउनलोड नहीं होगा। अब जैसे कि काफ़ी लोग ग्रुप्स में ज्वाइन होते हैं, 10-20 ग्रुप में जो है ज्वाइन होकर रहते हैं, उनके पास, आ, मतलब बहुत सारे वीडियोज़ आते हैं, बहुत सारे फोटोज आते हैं, तो वो ऐसे ही डाउनलोड हो जाता है ऑटोमेटिक, उनको पता भी नहीं चल पाता है और डाउनलोड हो जाता है। तो ऐसे में उनका जो डेटा है वो बहुत ज़्यादा खर्च होता है। तो यही इसलिए मैं कह रहा हूँ कि 40% डेटा आपका सिर्फ व्हाट्सएप से बचेगा। तो इस सेटिंग को आप ऑफ करके रखना। ओके, अब जो नेक्स्ट सेटिंग है उससे आपका 100% बचेगा। जी हाँ, 100% ये नहीं कह रहा हूं कि आपका डेटा खर्च ही नहीं होगा, 100% जो फिजूल खर्च होता है वो बचेगा आपका। चलिए मैं आपको बताता हूं थर्ड सेटिंग के बारे में। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल वाले फोल्डर के अंदर आ जाना है। गूगल वाले फोल्डर में आप आओगे तो आपको एक एप्लीकेशन मिलता है गूगल फोटोज के नाम से। गूगल फोटोज सभी के फ़ोन में होगा, आप देख लो इधर उधर हो सकता है लेकिन सभी के फ़ोन में होगा। तो मैं यहाँ पर गूगल फोटोज को ओपन कर लेता हूँ। ओके, अब जैसे कि क्या है कि आप यहाँ पर ओपन हो गया। अब जैसे कि क्या है कि मैं, आप अपने फ़ोन में वीडियो रिकॉर्डिंग करते होगे या फिर फोटो क्लिक करते होगे, चाहे वो मैनुअल, जैसे कि ये जो कैमरा है वो मोबाइल का कैमरा से आप रिकॉर्डिंग करते होगे, या फिर आपके रील्स Instagram वाले कैमरा से, या फिर किसी भी कैमरा से आप रिकॉर्डिंग करते होगे तो आपके फ़ोन में ये सेव हो जाता है। ओके, आ जाता है आपके फ़ोन में। लेकिन आपने कभी सोचा है कि वो वीडियो सिर्फ आपके फ़ोन में ही नहीं, आपका डेटा भी चूसता है? नहीं पता है? मैं आपको बताता हूं कैसे ये काम करता है। यहां पर आपको गूगल फोटोज़ को ओपन कर लेना है। गूगल फोटोज़ ओपन करने के बाद दोस्तों ये जो गूगल फोटोज़ है ये ऑटोमेटिक आपके सारे फोटोज़ वीडियोज़ जितने भी है उन सभी को बैकअप करने लगता है, वो सभी का बैकअप लेने लगता है। जी हाँ, चाहे वो आपका वीडियो एक सौ नब्बे एम बी का हो, चाहे एक जी बी का हो, चाहे दो जी बी का हो, इससे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। वो आपके सभी फोटो वीडियो को बैकअप लेगा और आपका इसमें सबसे ज़्यादा डेटा खर्च होता है। मान लीजिए कि आपने अपने फ़ोन से रिकॉर्डिंग किया, वीडियो बहुत ज़्यादा मतलब कहीं पर गए हैं और रिकॉर्डिंग कर लिया, ओके, रिकॉर्डिंग किया, आपका जो वीडियो का साइज है वो बन गया 500 एमबी का, तो वो 500 एमबी का ये बैकअप ले लेगा। तो 500 आपका कैसे कहाँ पर खर्च हुआ? ऐसे ही फिजूल खर्च हो गया। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। ओके, प्रोफाइल पर आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिल जाएंगे, बहुत सारे ऑप्शन मिलेगा। फोटो सेटिंग्स का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, फोटो सेटिंग्स के आपको क्लिक कर देना है। फोटो सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बैकअप एंड सिंक का एक ऑप्शन मिलता है सबसे ऊपर में, सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पर backup device folder, mobile data usage, simple आपको मोबाइल डेटा यूजेज पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने थर्टी एम बी पर सेट करके रखा है, लेकिन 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 आपके फ़ोन में ये अनलिमिटेड पर होगा। ये अनलिमिटेड जो आप देख रहे हो अनलिमिटेड पर ये सेट होगा। आपको क्या करना है, थर्टी एम बी आपको कर लेना है। जो इंपॉर्टेंट फोटो होगा, जो भी मान लो कि आपने फोटो क्लिक किया, थर्टी एम बी तक ये बैकअप बनाएगा, उसके बाद उससे ज़्यादा का बैकअप ये अपने अंदर नहीं बनाएगा। ओके, तो थर्टी, थर्टी एम बी मान लो कि एक जी बी से बेहतर तो थर्टी एम बी है ना। मान लो कि एक जी बी आपका फिजूल में ऐसी बैकअप बना दिया तो उसको ऐसी खर्चा हो गया, उससे बढ़िया थर्टी एम बी ही आप यहाँ पर सेट करके रखो। जो भी इंपॉर्टेंट फोटो है उसे आप कभी भी बैकअप मतलब रिस्टोर कर सकते हो, अपना ले सकते हो। ओके, तो इस चीज़ को आप करके रखना। ओके, तो ये सेटिंग बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही कमाल का सेटिंग है। तीनों सेटिंग बहुत ही अच्छा है, आप इन तीनों सेटिंग को अपने फ़ोन में कर लेना। उसके बाद आप कहोगे कि सत्यम भाई क्या चीज़ से, क्या कमाल का सेटिंग बताया है, तो आप इस सेटिंग को कर लेना। उम्मीद करता हूं आपको ये तीनों सेटिंग काफी बेहतरीन लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी को वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।